Prayagraj में बीए में पढ़ने वाली अठारह वर्षीय छात्रा को अगवा कर हत्या करने का सनसनीखेज मामला सामने आया है। छात्रा दो दिन पहले संदिग्ध परिस्थिति में गायब हो गई थी। छात्रा की लाश एक जंगल में सूखे कुएं से बरामद हुई है। इस मामले में पुलिस ने प्रेमी सहित दो लोगों को हिरासत में लिया है।
कहीं और ला के हमें डाल दिए।
वहीं घर वालों का रो रो कर बुरा हाल है। पिता लड़की से रेप होने का आरोप भी लगा रहे हैं और सी एम से इंसाफ की मांग कर रहे हैं।
हमारी लड़की को ले गया है वो लड़का और हमारी लड़की के साथ रेप हुआ है और कुएं में उसकी डेड बॉडी मिली है। और हमको योगी सरकार से यही दरख्वास्त है कि वो लड़कों को फांसी मिलनी चाहिए। हम लड़की के पिता बोल रहे हैं।
कितने में पड़ती थी?
लड़की हमारी बीए सेकेंड ईयर थी, ईश्वर शरण कॉलेज में पढ़ती थी।
दरअसल फूलपुर की रहने वाली अठारह वर्ष की छात्रा सलोरी इलाके में एक गर्ल्स हॉस्टल में किराए के कमरे में अपनी सहेलियों के साथ रहकर ईश्वर शरण कॉलेज से बीए की पढ़ाई कर रही थी। उसके साथ ही उसी कॉलेज में आजमगढ़ का रहने वाला अमन सिंह भी पढ़ता था। वह भी सलोरी में ही किराए के कमरे में रहता है। उससे लड़की की दोस्ती बताई जा रही है। वहीं दो दिनों से लड़की गायब थी। घर वालों ने कर्नलगंज थाने में कल रिपोर्ट दर्ज कराई। सर्विलांस के आधार पर अमन नाम के लड़के से पूछताछ की गई तो अमन ने कुएं में लाश होने की बात कबूल ली। इसके बाद पुलिस ने देर रात लड़की की लाश कुएं से बरामद की और आरोपियों को हिरासत में ले लिया। फिलहाल पुलिस ने लड़की की लाश को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और आरोपियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की बात कही है।
चौबीस तारीख की शाम को एक सूचना तहरीर मिली थाना कर्नलगंज पे, जिसमें इस बात का उल्लेख था कि एक बच्ची जो Prayagraj के ही जंघई क्षेत्र की रहने वाली और यहाँ पे रह के पढ़ाई करती थी, उनके साथ में दो तीन और बच्चियाँ रहती थी। वो घर से एक अमन राजपूत नाम के लड़के के नाम लिया, जहाँ पे कह करके वो निकला उन्होंने, और उसके बाद वो वापस नहीं आई है। और इस आधार पर अभियोग पंजीकृत करके तत्काल टीमें लगाई गई छः, और वो सभी टीमें सक्रियता से काम शुरू किया गया। उन पे परिवार के लोग भी साथ थे और काफ़ी कोऑपरेट किया उन लोगों ने, और उन लगातार प्रयास से फिर बाद में वहीं पास पे ईश्वर शरण में एक कुआं है जहाँ पे डेड बॉडी वहाँ से फिर रिकवर की गई। ये भी रिकवरी में थोड़ा सा टाइम लगा। अमन से गहनता से जब पूछताछ की गई तो उसने इस बात को बताया कि वहाँ हो सकता है। फिर वहाँ पुलिस गई तो रिकवर किया, एस डी आर एफ वगैरह को बुला करके। डेड बॉडी को पंचायतनामा भर के पी एम के लिए तत्काल भेज दिया गया है और परिजनों की तहरीर पर अभियोग पंजीकृत कर लिया गया है। जो आरोपी है, प्रथम संदिग्ध है, उससे गहराई से पूछताछ की जा रही है और उसके आधार पर जो भी चीज़ें आती हैं उस हिसाब से सख्त कानूनी कार्रवाई करेंगे इनके खिलाफ हम लोग। जो लोग भी इसमें अगर इसके अलावा और भी शामिल होंगे तो उनके खिलाफ भी।
अब हम पी एम कराने पर जा रहे हैं और जैसे ही पोस्टमार्टम हो जाता है, हमें वो डिटेल मिल जाता है पोस्टमार्टम रिपोर्ट, उस हिसाब से आगे की तय करेंगे।
सर, अमन के साथ दो लड़के और भी इसमें अभियुक्त बनाए गए हैं।
उसमें और उसके साथ के जो लड़के जो है उनसे भी पूछताछ की जा रही है और बताया ना आपको कि जिनकी भी संलिप्तता होगी वो सबके विरुद्ध कठोर कार्रवाई की जाएगी।
गैंग रेप की बात सामने आ रही है।
पोस्टमार्टम हो रहा है, जैसे ही हो जाता है तो फिर क्लियर हो जाएगा।